यह जगत सारा क्षणिक है और आत्मा एक नित्य है। आत्मा का अनुभव बस एकमात्र नित्य है। chaitanya स्वभावी भगवान आत्मा अनादि अनंत शुद्ध chaitanya मात्र है, ज्ञान मात्र है। मैं शुद्ध chaitanya मात्र, ज्ञान मात्र भगवान आत्मा हूँ। प्रति समय यह जागृति बनी रहे, इस जागृति का नाम धर्म है। देह की प्रत्येक क्रिया के काल में और विकल्पों के बहते प्रवाह के काल में ज्ञानी को प्रति समय जागृति रहती है कि मैं chaitanya तत्व इस देह की किसी भी क्रिया में और विकल्पों के बहते प्रवाह में कहीं भी मिला नहीं हूँ, ऐसा शुद्ध chaitanya तत्व मैं हूँ।
प्रति समय स्वयं की शुद्ध चैतन्य सत्ता का बोध आत्म जागृति ही धर्म है। Chaitanya Tattva के स्व संवेदन प्रत्यक्ष निर्विकल्प अनुभूति होते ही देह होने पर भी देहातीत दशा प्रकट होती है। इतना ही नहीं, विकल्प होने पर भी विकल्पातीत दशा प्रकट होती है। Chaitanya Tattva की निर्विकल्प अनुभूति होते ही आत्मा में अतीन्द्रिय आनंद का सागर उछलता है। फिर भी ज्ञानी की दृष्टि उस अतीन्द्रिय आनंद के सागर की ओर भी नहीं जाती और दृष्टि Chaitanya Tattva पर ही टिकी रहती है। यह Chaitanya Tattva ही मैं हूँ। Chaitanya Tattva की निर्विकल्प अनुभूति होते ही ज्ञानी स्वयं को राख की दीवार का पड़ोसी मानता है और मोक्ष मार्ग का मुसाफिर जानता है। ज्ञानी यह मानता है कि चैतन्य महल के पड़ोस में राख की अनंत दीवारें बनी और बिखरी, मगर चैतन्य महल अलिप्त रहा। चैतन्य महल में राख की दीवार का एक भी परमाणु प्रविष्ट न हो सका। राख की दीवार का एक परमाणु तो अत्यंत दूर, यह राख की दीवार, यह देह मैं हूं, ऐसी जो मान्यता, इस मान्यता का नाम मिथ्यात्व है। राग और द्वेष के विकल्प और ये मिथ्यात्व का भाव, ये मिथ्यात्व का भाव भी जिस त्रिकाल ध्रुव चैतन्य सत्ता स्वरूप ज्ञायक देव में मिल नहीं सकता। पर पदार्थों को अपना माना, मगर पर पदार्थ अपने हुए नहीं। पर पदार्थ जिस प्रकार से अपने नहीं हो सकते, ऐसे ही पर पदार्थ को अपना मानने से उत्पन्न होने वाला मिथ्यात्व, वह मिथ्यात्व भी अपना नहीं हो सकता।
जैसे देह का Chaitanya Tattva में प्रवेश नहीं हो सकता, ऐसे ही मैं देह हूं, ऐसी देह दृष्टि का भी Chaitanya Tattva में प्रवेश नहीं हो सकता। और उसका प्रमाण क्या? भूतकाल में अनंत अनंत मिथ्यात्व की पर्याय उत्पन्न हुई है। अनंत मिथ्यात्व की पर्याय उत्पन्न हुई, जो विकार वो मिथ्यात्व का भाव त्रिकाल ध्रुव चैतन्य सत्ता स्वरूप ज्ञायक देव में मिला होता। जैसे चार बजे निर्विकल्प अनुभूति हो तो निर्विकल्प अनुभूति का जो विषय वह त्रिकाल ध्रुव चैतन्य सत्ता स्वरूप ज्ञायक देव। त्रिकाल में तीनों काल, वो भूतकाल भी आया और भविष्य काल भी आया। भूतकाल में अनंत मिथ्यात्व का जो पोषण हुआ था वह मिथ्यात्व ज्ञायक देव में मिला होता तो ज्ञायक देव मिथ्यात्व रूप अनुभव में आता, ज्ञायक देव मलिन अनुभव में आता। मगर ज्ञायक का स्वरूप ऐसा है कि जिसमें मिथ्यात्व का भाव भी मिला नहीं, देह तो मिला नहीं, देह दृष्टि भी जिसमें मिली नहीं। यह चैतन्य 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 पर ही ऐसा जोर। और ऐसी जब चैतन्य दृष्टि प्रकट होती है, द्रव्य दृष्टि प्रकट होती है, तब प्रत्येक ज्ञेयों के ज्ञान में प्रतिबिंबित होने के काल में ज्ञान में ज्ञान की अनुभूति होती है, ज्ञान में ज्ञेयों को पाता ही नहीं। और ज्ञानी को सदाकाल यह जागृति है कि ज्ञान में ज्ञान ही है, ज्ञान ज्ञेय रूप हुआ नहीं। जिस ज्ञान की अवस्था में त्रिकाली ध्रुव चैतन्य परमात्मा प्रतिबिंबित होता है, उस ज्ञान की पर्याय में त्रिकाली ध्रुव चैतन्य परमात्मा मिला नहीं, वरना ज्ञान की पर्याय का व्यय होते ही त्रिकाली ध्रुव ज्ञायक देव का व्यय हो जाता। ज्ञान की पर्याय में सिर्फ प्रतिबिंबित हुआ, ज्ञान की पर्याय में सिर्फ जानने में आया, मगर ज्ञान की पर्याय में आया नहीं। और ज्ञान की पर्याय में जानने में आया, वह भी ज्ञान की पर्याय में मिला नहीं। त्रिकाल ध्रुव ज्ञायक देव, गहरा रहस्य है ये। ज्ञान की जो जानना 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 जानना, ऐसी जो निरंतर बहती धारा है, जिसमें प्रति समय कोई ना कोई ज्ञेय प्रतिबिंबित होता है। कौन सा ज्ञेय प्रतिबिंबित हुआ, ज्ञान की अवस्था को उससे कोई लेना देना नहीं है। इसलिए क्योंकि ज्ञान की अवस्था में उस ज्ञेय का मिलन नहीं है, उस ज्ञेय की स्पर्शना नहीं है। इसलिए राग के विकल्प को जानने वाली ज्ञान की अवस्था में ज्ञान मात्र को देखने पर ज्ञान रागमयी नहीं दिखाई देता और ये ज्ञान ही है ऐसा तत्व विचार हो, तब किस विकार को मैं दूर करूं, कौन से राग को मैं दूर करूं, क्योंकि यहां तो ज्ञान ही ज्ञान है। और ऐसा जिनके भीतर निरंतर छह महीने तक यदि तत्व विचार चलता रहे तो सम्यग्दर्शन कैसे प्रकट न हो। हो उसमें आश्चर्य नहीं, नहीं हो। जीव शिकायत करता है कि अनुभूति क्यों नहीं होती, क्योंकि तत्व विचार की जो निरंतर बहती धारा, उसमें द्रव्य दृष्टि पर जोर नहीं। द्रव्य पर इतना जोर कि प्रत्येक घटना के काल में कोई भी ज्ञेय ज्ञान में प्रतिबिंबित हुआ, जहां प्रतिबिंबित हुआ वहां भी मेरा विस्तार मैं नहीं देखता। मैं अपना विस्तार, अपना माने ध्रुव चैतन्य का विस्तार, विस्तार, क्योंकि ध्रुव चैतन्य सत्ता अपने त्रिकाली पने को छोड़ करके, अपनी ध्रुवता को छोड़ करके, सिकुड़ करके एक समय में वो पलट नहीं जाती। और जिस ज्ञान में वह ज्ञेय प्रतिबिंबित होता है, ऐसा ही चलता रहता है। प्रति समय विकल्प की उत्पत्ति तो होती है, मगर विकल्प की उत्पत्ति मुझ में नहीं हुई और विकल्प की उत्पत्ति मेरे में प्रतिबिंबित भी नहीं हुई, क्योंकि ध्रुव में कुछ प्रतिबिंबित नहीं होता। त्रिकाल ध्रुव ज्ञायक देव में प्रतिबिंबित नहीं होता। प्रतिबिंब तो पर्याय में पड़ता है और उस पर्याय में जो सिकुड़ता नहीं है ऐसा, और ये निर्णय पर्याय में होता है हो, ये तत्व विचार भी पर्याय में होता है। निर्विकल्प अनुभूति से पूर्व ऐसे जो विकल्प चलते हैं ना भगवान, हे चैतन्य परमात्मा, ऐसी जो चैतन्य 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 की दृष्टि, वो विकल्प जो उत्पन्न होते, मैं त्रिकाली ध्रुव चैतन्य परमात्मा हूं, ऐसा जो विकल्प उत्पन्न हुआ, ये विकल्प की उत्पत्ति में भी जिसने रस न लिया, अज्ञानी वो विकल्प के साथ यात्रा करता हुआ अपने को देखता है। आज सुबह मेरा चिंतन अच्छा चला है, दृष्टि वहां है। आज सुबह मेरा चिंतन अच्छा चला, Chaitanya Tattva विचार अच्छा चला, आज का सुबह का समय मेरा अच्छा रहा, क्योंकि चैतन्य की ही चिंतन की धारा चल रही थी। सम्यक दृष्टि के भी चिंतन की धारा चलती है, मगर दृष्टि यह है कि वह चिंतन की धारा मेरी नहीं थी, क्योंकि धारा बहती है, ये ध्रुव बहता नहीं, मैं ध्रुव ज्ञायक देव हूं। तो उन विकल्पों में भी जो रुचि न ले, उन विकल्पों को भी जो उदासीन होकर मात्र जानता है, और जो जानना हो रहा है उसमें भी द्रव्य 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 पर ही पूरा जोर, वो त्रिकाल सत्ता स्वरूप पर ही जोर।
वो देह का तो परमाणुओं का तो बहुत दूर, वो जानने के प्रवाह में भी वो अटका नहीं है, जानने के प्रवाह में भी वो उत्पाद व्यय में जन्म मरण करता नहीं है। जानना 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 ये सहज हो रहा है, सहज हो रहा है, उसे किसी की जरूरत नहीं है। स्वभाव को किसकी जरूरत? अग्नि को उष्णता ये उसका स्वभाव है, उसके लिए उसको किसकी जरूरत है? पानी को शीतलता के लिए किसकी जरूरत है? ये जानना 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 ये स्वभाव है। कल कुछ और जानता था, आज कुछ और जानता है, ये ज्ञान का परिणमन पलटता रहता है। मगर इस पलटते परिणमन में परिणमन पर जोर नहीं। मटका फूटे तो फूटे मगर मिट्टी नहीं फूटती, ये जागृति। ज्ञान की अवस्था बदल जाए बदल जाए बदल जाए, मगर ज्ञान की जो सत्ता है उस सत्ता पर ही पूरा जोर। और जिस समय सत्ता दृष्टि में आएगी उस समय उस ज्ञान की अवस्था तो होगी। ऐसा जिस समय वो मटका नीचे गिरा और फूट गया तो ठिकरे हो गए ना भगवान, वो ठिकरे की अवस्था तो रहेगी, वो ठिकरे की अवस्था गई नहीं, मगर वो जो ठिकरे की अवस्था है उस ठिकरे की अवस्था में वो निर्विकल्प क्यों रहा? इस वजह से क्योंकि मिट्टी नहीं फूटी। ठिकरे की अवस्था को जानने के काल में भी मिट्टी पर दृष्टि होने से वो ठिकरे की अवस्था में पलटता पलटता परिणमन देखता होने पर भी अलिप्त रहता है। ऐसा कि बस मेरी मिट्टी सुरक्षित है, मिट्टी। ये ज्ञान का कैसा भी परिणमन हो भगवान, ऐसा जानना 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 परिणमन होता है, मगर परिणमन में ध्रुव चैतन्य सत्ता ये है ना, ये है। और कैसी भी परिणति ऐसी हो, मलिन परिणति के काल में, निर्मल परिणति के काल में ये ज्ञान सत्ता स्वरूप है ना, सत्ता स्वरूप है ना। वो कैसे भी करके मिट्टी कैसी भी बिखर गई, कैसे भी उसके परमाणु बैर बिखेर हो गए, मगर मिट्टी है ना। ऐसा केवल ज्ञान भी प्रकट हो तो ऐसी ज्ञान की पर्याय पलट जाए, ज्ञान की पर्याय पलट करके ये केवल ज्ञान हो जाए, ऐसा केवल ज्ञान प्रकट हो, ओ, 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 और तो भी वो केवल ज्ञान प्रकट हुआ, ये मैं नहीं, केवल ज्ञान प्रकट हुआ उस समय भी ज्ञान की जो सत्ता है वो चैतन्य सत्ता, उस सत्ता पर जोर, ऐसा सत्ता पर जोर, ये उसकी तैयारी अभी से होती है तत्व विचार करके। ऐसे तत्व तब वो देह के परमाणु के साथ में है ही नहीं, वो पृथ्वी का पड़ोसी और राख की दीवार का पड़ोसी है। वो देह के परमाणु होने पर भी ओ हो हो हो, देह के परमाणु को जानता होने पर भी जानने के स्वभाव को पहचानता होने से वो देह के परमाणु में जानना है ही नहीं। एक एक वस्तु जो प्रकाशित होती है, ग्रंथाधिराज समयसार गाथा तेरह, उस पर सत्संग करेंगे। ग्रंथाधिराज समयसार गाथा तेरह। ओहो, भूदत्थेणा भिगदा जीवा जीवा यपुण्य पावम च आसव संवर निज्जर बंधो मोखो य सम्मतम। भूतार्थ से जाने हुए जीव अजीव पुण्य पाप आश्रव संवर निर्जरा बंध और मोक्ष, ये नौ तत्व ही सम्यग्दर्शन है। भूतार्थ नहीं से जाने हुए ये नौ तत्व सम्यग्दर्शन है। जहां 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 ज्ञेय को जानता हूं वहां मुझे ज्ञान जानने में आता है। अब प्रश्न ये होता है कि मैं किस पर राग करूं और किस पर द्वेष करूं, क्योंकि जो ज्ञान जानने में आता है, ज्ञान जानने में आता है, अब वही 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 जिस सब्जी को मैं अपने मुंह में रखता हूं वहां मुझे नमक का खारापन चखने में आता है। अब वो खारा जो अनुभव में आता है, अब कौन सी सब्जी को अच्छी कहूँ और बुरी कहूँ, क्योंकि ये नमक का खारापन अनुभव में आ रहा है। प्रत्येक समय ओ उसकी रुचि का अभाव, ओ हो हो ऐसा रुचि का अभाव होने से ज्ञेय, ज्ञेय प्रकाशित होता होने पर भी वो ज्ञेय की रुचि न हो तो वहां जो प्रकाश है वही प्रकाशित हो रहा है, वो दिखाई देता है, उसका भाव सूक्ष्म है। इसलिए ज्ञानी को प्रत्येक ज्ञेय के ज्ञान में प्रतिबिंबित होने के काल में वो जो स्पर्शना है वो ज्ञान की ही स्पर्शना क्यों रहती है? क्यों ज्ञेयों की स्पर्शना क्यों नहीं? पर ज्ञेय जगत के क्रोध मान माया लोभ की स्पर्शना क्यों नहीं? ऐसा है ये स्वरूप कि ये जो दर्पण है, दर्पण के सामने अग्नि है, दर्पण के सामने बर्फ है, दर्पण के सामने कला करता हुआ मोर है या कला न करता हुआ मोर है, तो दर्पण जैसे ऐसे ऐसे घूमता रहता है। पहली बार जब दर्पण इधर घूमा तब स्पर्शना दर्पण की, फिर दूसरी बार अब ये हाथ दर्पण को छूता है, दूसरी बार ऐसा हुआ कि दर्पण में जो दूसरा पदार्थ प्रतिबिंबित हुआ कि दर्पण को छूता है। प्रति समय ऐसा है कि नए नए ज्ञेय दर्पण में प्रतिबिंबित होते हैं, मगर स्पर्शना उन ज्ञेयों की नहीं, आग को छूने तो गया ही नहीं। इसलिए ज्ञान कभी ज्ञान का हा हा हा, ज्ञान के बाहर, ज्ञान की अनुभूति के बाहर गया ही नहीं। यदि तुम्हें द्रव्य दृष्टि करनी है तो समझना कि तन्मय हुए बिना अनुभव नहीं हो सकता, तन्मय हुए बिना अनुभव नहीं हो सकता, और ज्ञान क्रोध के साथ में तन्मय नहीं हो सकता। इसलिए आज तक क्रोध का अनुभव हुआ ही नहीं। वो ज्ञान का ही अनुभव है जिसमें क्रोध की कल्पना है, वो ज्ञान का ही अनुभव है जिसमें विकार की कल्पना है, क्योंकि अपनी सत्ता में से बाहर जाना पड़े अनुभव के लिए तो जा सकता ही नहीं। इसलिए ये विचार द्रव्य दृष्टि ऐसे प्रकट होती है भगवान कि ये चैतन्य चैतन्य चैतन्य, ये ज्ञान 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 ही जानने में आता है। संसार में कितना परिभ्रमण किया मैंने, अनंत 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 जन्म मरण किए। ओ हो, उस समय हो, ओ निगोद में था तब कितना दुख भोग रहा था, दुख भोगने वाला मैं था। निगोद में भी दुख भोगने वाला नहीं, दुख जिस ज्ञान की पर्याय में प्रतिबिंबित होता है उस ज्ञान में ज्ञान को जानने वाला ही मैं था। कल्पना ये करता था कि ये दुख को मैं भोगता हूं, दुख में मैं तन्मयी हूं, पर मैं गया ही नहीं। ऐसा जब जोर आए, ऐसा जोर आए ना, ओहो, तब अतीन्द्रिय आनंद भी पर्याय में जब प्रकट होता है तब अतीन्द्रिय आनंद को जानने वाली ज्ञान की पर्याय में ज्ञान को ही देखता है, अतीन्द्रिय आनंद को नहीं। ज्ञान की जानने वाली पर्याय में तो ज्ञान ही है, ज्ञान ही है, ज्ञान ही है, और कोई नहीं। ज्ञान में ज्ञान के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं। ये जो दृष्टि में आना, ये पूज्य गुरुदेव श्री kanji swami जिनके हाथों में ये समय सार आया, ये समय सार 2021 का साल, ये 100 बरस पूरे हुए पूज्य गुरुदेव श्री kanji swami के हाथों में समय सार आया। 100 बरस पूरे 1921 की साल में आया था, ये 2021 में 100 बरस पूरे हुए। इसलिए ये भाव आया कि पूरी पृथ्वी पर 1 लाख केंद्र पर यह समयसार की स्थापना हो। पहले यहाँ हम आए थे कुछ साल पहले, 5-6 साल हो गए, उस समय atmasiddhi शास्त्र की स्थापना हुई थी। यहाँ दिगंबर जैन मंदिर है ना आपका, कोई क्षीर सागर के मंदिर है, वहां पर भी आत्म, atmasiddhi शास्त्र की स्थापना हुई थी। ये भगवान थे, परमात्मा थे, ये सब उस समय। और उस समय जो स्थापना हुई थी कि उस समय ये चैतन्य चैतन्य, और उस समय कहा 142 देशों की 415 भाषाओं में ये पूरी दुनिया में ये शास्त्र पहुंच रहा है। समय सार 153 देशों में, वहां की नेशनल लाइब्रेरी में इस शास्त्र को अभी पहुंचाया जा रहा है। अंग्रेजी भाषा में ये आ गया समय सार। 415 गाथा है, एक एक गाथा में एक दृष्टांत है, दूसरी गाथा दूसरा दृष्टांत, ऐसे 415 दृष्टांत कम से कम, कभी कभी एक एक गाथा में दो दो तीन तीन दृष्टांत भी है कि कोई परदेसी भी हो तो सरल रोज का जो जीवन का दृष्टांत है वो दृष्टांत से समझ सके और सभी जीवों तक ये वाणी पहुंचे।
जैनों तक नहीं, गृहीत मिथ्या दृष्टि जो है, गृहीत मिथ्या दृष्टि, क्योंकि gurudev के हाथ में जब ये शास्त्र आया तब वो गृहीत मिथ्यात्व का पंथ था, स्थानकवासी संप्रदाय में थे ना, तो गृहीत मिथ्यात्व के पंथ वाले को ही मिला था, फिर भी जीवन पलट गया तो और जीवों का क्यों नहीं पलटेगा। इसी भाव से ये वाणी पहुंचाने का भाव आया कि सब तक ये वाणी पहुंचे, सभी जीवों तक ये chaitanya की पुकार पहुंचे। और इसलिए कि आ, आ, क-, कहीं पर भी जाओ ना तो फिर chaitanya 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 chaitanya, और उससे आनंद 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 अपना बढ़ता है। मैं आपको परमात्मा के रूप में देखता हूं तो आप भगवान नहीं होते, आपको परमात्मा के रूप में देख करके मैं आनंद को भोगता हूं तो मैं अपना आनंद क्यों खोऊं। फिर मुसलमान आए, हिंदू आए, कोई भी क्रिश्चियन आए, ईसाई है, यहूदी है, मेरे सामने जो भी आया, ओ हो हो ऐसा हो, आ, चींटी कीड़े मकोड़े में परमात्मा देखने वाले को मनुष्य में मुसलमान क्यों दिखाई देता है ये पता नहीं चलता। ऐसा आलू प्याज में परमात्मा देखने वाले को यहां पर कोई डेरावासी, स्थानकवासी, बीसपंथी, तेरापंथी क्यों दिखाई देता है ये समझ में नहीं आता। कहीं ना कहीं बुनियादी भूल हो रही है, कहीं ना कहीं गल-, उल्टी तरह से तत्व को पकड़ लिया, वरना इतना दुख नहीं होता। ये समयसार जिनके हाथों में आए, ये chaitanya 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 की मस्ती ऐसी ये Ujjain नगरी में, आ, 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 आ। हे chaitanya परमात्मा, ये जागृति कि एक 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 समय के ज्ञान की पर्याय, इस ज्ञान की पर्याय में भी जो कर्ता होने नहीं जाता, ज्ञान की पर्याय का परिणमन करने जो नहीं जाता, वो पर्याय अपने स्वचतुष्टय से, अपनी योग्यता से उत्पन्न होती है, अपनी योग्यता से टिकती है, अपनी योग्यता से पर्याय मरती है। ऐसी जो पर्याय का स्वभाव हो, ज्ञान की पर्याय का, ये ज्ञान की पर्याय का स्वभाव ऐसा। ध्रुव ज्ञायक देव ज्ञान की पर्याय में भी कुछ करने नहीं जाता, क्योंकि पर्याय के पास में अपना स्वभाव है ना, पलटने का स्वभाव वो पर्याय का है, उसे ध्रुव से मांगना नहीं पड़ता। ध्रुव जो ध्रुव ज्ञायक देव ज्ञान की पर्याय के परिणमन में भी जो कुछ करने नहीं जाता, ये ध्रुव ज्ञायक देव मैं हूं। बोलो अभी तुम किसको जानते हो कि टेबल को जानने वाले, कुर्सी को जानने वाले, क्रोध मान माया लोभ को तो करने वाला मैं नहीं, मगर टेबल कुर्सी को जानने वाला मैं। यहां तो ये कि टेबल कुर्सी को जानने वाली ज्ञान की पर्याय त्रिकाली नहीं, मैं तो त्रिकाली ध्रुव ज्ञायक देव। वो ऐसा त्रिकाली ध्रुव ज्ञायक देव का जोर आए ना, तब ऐसा होता है कि तब भगवानआत्मा एक समय के ज्ञान के परिणमन में त्रिकाल ध्रुव ज्ञायक देव का प्रतिबिंब पड़े और ज्ञान में अनुभूति ज्ञान की हो।
द्रव्य की नहीं हो, त्रिकाली ध्रुव ज्ञायक की नहीं, क्योंकि अनुभव में जो आया वो अनुभव में आया न, वो पर्याय में आया है, तो पर्याय में तो वो द्रव्य आता ही नहीं है, पर्याय में द्रव्य आता ही नहीं है, इसलिए पर्याय द्रव्य के साथ में तन्मयी नहीं होती। इसलिए gurudev ये कहते थे कि अनुभूति पर्याय में है और पर्याय में पर्याय का अनुभव होता है, पर्याय में पर्याय का अनुभव होता है और द्रव्य का आश्रय होता है, द्रव्य का, क्योंकि वो द्रव्य है वो अव्यक्त है और पर्याय है वो व्यक्त है। अव्यक्त द्रव्य व्यक्त पर्याय में नहीं आ जाता, जिस अनुभूति में हो। gurudev का ये जो रहस्य है, gurudev जो बताते हैं कि अनुभूति की पर्याय में भी ये जो अपना ही पर्याय में पर्याय का वेदन होता है, पर्याय में पर्याय का संवेदन होता है, द्रव्य का आश्रय है, वो जो अनुभव में आया ना, ऐसा भगवानआत्मा, भगवानआत्मा समय सार की ये गाथा, ये भाव आया, ये तेरहवीं गाथा लेने का भाव आया। ये कैसे आया? ऐसे ही आ गया। ये तेरहवीं गाथा लेने का भाव आ गया भगवान। ये gyaan deepak नंबर तेरह, ये श्रुत सागर, श्रुत सागर, ये क्षीर सागर, श्रुत सागर, श्रुत सागर मुनि भी थे ना, वो अकंपनाचार्य की वो कहानियां Ujjain की ही तो है ना। हाँ, वो कहानी बहुत याद आती, इस वजह से इनको हमने नाम दिया श्रुत सागर। ये श्रुत सागर का नाम दिया। मगर श्रुत का सागर, ये श्रुत का सागर, श्रुत माने वो श्रुत ज्ञान नहीं, श्रुत माने ज्ञान मात्र, चैतन्य मात्र, ऐसा जो भगवानआत्मा, क्योंकि वो श्रुत तो पर्याय है, मति ज्ञान श्रुत ज्ञान, वो श्रुत सागर नहीं, मगर जो त्रिकाल ध्रुव श्रुत माने चैतन्य, ये चैतन्य का सागर में। और ऐसे ही जो भी विकल्प होगा, पर आपको है ना ऐसा पूरा दूर ऐसे दिखेगा, मैं गया ही नहीं हूं, ऐसा दिखेगा भगवान। फिर जैसे ही बनते हो ना, तुम उसमें कुछ करने नहीं गए, वहां बने तो कुछ बोलने भी नहीं चाहते कि ये बादल क्यों बन गए। ऐसा Ujjain में इतनी ठंड है, इंदौर में भी नहीं थी, करई में नहीं थी, इतनी ठंड अभी Ujjain में है। और बादल आकाश में देखो, इतने बादल बने थे रात को, तो वो रात को इतने बादल को बनाने के लिए कौन गया? क्यों बने ये बादल, क्यों बने ये बादल? कोई शंका नहीं करता मैं, कोई शिकायत भी नहीं करता, ठीक है बने हैं बादल। और ऐसे ही तुम शरीर को देखते हो कि ये शरीर मांस खून हड्डी ये बना है, मगर बना है ये क्यों बना उसकी मैं चिंता नहीं करता, क्योंकि जो चिंता से पार ऐसा चैतन्य, ये चैतन्य मैं हूं जो चिंता में भी नहीं जाता। ओ हो हो हो, ये शरीर को ऐसे दूर से देखने वाली दृष्टि, और ये दृष्टि कैसे प्रकट हुई, ये कला gurudev ने समझाई। भगवान, ये gurudev ने ये कला समझाई कि चैतन्य चैतन्य चैतन्यमय जो जीवन, देह की क्रिया पर जोर नहीं, राग द्वेष पर जोर नहीं, विकार पर जोर नहीं, विकार पर जोर नहीं, विकार को छोड़ना या नहीं छोड़ना। अरे भगवान, विकार को छोड़ने के लिए विकार को देखना पड़ता है। किसी बुरी चीज को छोड़ने के लिए भी बुरी को देखना पड़ता है ना, और उसको देखना भी क्यों मुझे, इसके लिए मैं चैतन्य, बुरी चीज ऑटोमेटिक छूटती है, छोड़ना नहीं है, छोड़ने के लिए तो देखना पड़ेगा। घर में कचरा पड़ा है उसको बाहर छोड़ना है तो कचरे को देखना पड़ेगा। यहां तो चैतन्य की मस्ती में ऐसा मस्त है कि कचरा चला जाता है। कि क्यों चला जाता है, उसकी कला क्या है? वैसे तो कचरे को पकड़कर बाहर फेंकना पड़ता है, यहां क्रोध मान माया लोभ का कचरा, कचरे को देखे भी नहीं, कचरे को छुए भी नहीं और चला जाए, ये क्यों होता है? उसका रहस्य है। ऐसा विकार को छुए बिना, विकार को देखे बिना, विकार से आ, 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 ये ध्रुव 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 ज्ञायक देव ये मैं हूं, ऐसा जोर आया तो क्या हुआ कि परद्रव्य से लक्ष्य हट गया। जिस समय त्रिकाली ध्रुव ज्ञायक देव पर ध्यान गया भगवान, उस समय परद्रव्य से लक्ष्य हट गया। और पर का लक्ष्य होता था तो क्रोध आता था, पर का लक्ष्य होता था तो क्रोध होता था, मित्र की ओर लक्ष्य जाता था तो राग होता था, शत्रु की ओर लक्ष्य जाता था तो द्वेष होता था। यहां ध्रुव का लक्ष्य आया तो मित्र शत्रु का लक्ष्य न रहा, तो न राग हुआ न द्वेष हुआ। तो छोड़ने गया नहीं, वो राग और द्वेष सहज ही छूट गए, क्योंकि लक्ष्य स्वरूप की ओर गया। ये कला है ऐसी चैतन्य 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 की कला भगवान। ये त्रिकाल ध्रुव ज्ञायक देव जिस स्वरूप के आश्रय से, त्रिकाली ध्रुव ज्ञायक देव के आश्रय से विकार का भाव रहता ही नहीं है, विकार का भाव रहता नहीं है। विकार को दूर करने जाने वाला मैं नहीं हो, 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 हो। मिथ्यात्व का जब व्यय हुआ और सम्यग्दर्शन जब प्रकट हुआ तो सम्यग्दर्शन की पर्याय का कर्ता मैं नहीं, सम्यग्दर्शन की पर्याय का कर्ता मैं नहीं। ओहो, ऐसा जोर लाने के लिए कह रहा हूं तुमको कि अतीन्द्रिय आनंद को जो भोगा वो भोगा ने, वो भोगने वाला मैं नहीं। क्योंकि जिसने दुख को नहीं भोगा और जिसने दुख को नहीं भोगा वो सुख को कैसे भोगेगा? मैं सुख को नहीं भोगता, मैं दुख को नहीं भोगता, नहीं, मैं दुख को नहीं भोगता, मैं सुख को नहीं भोगता। जिस स्वरूप की ओर ध्यान नहीं जाने से पर्याय दुख भोगती है, जिस स्वरूप की ओर ध्यान जाने से पर्याय सुख भोगती है, ये स्वरूप मैं हूं। दुख भोगने वाला और सुख भोगने वाला नहीं, ये स्वरूप मैं हूं। ये द्रव्य दृष्टि हुई।
वो ज्ञान का विषय बनता है। दुख को भोगा है, सुख को भोगा है, दृष्टि का विषय नहीं बनता, क्योंकि ज्ञान का विषय पर्याय सहित का पूरा द्रव्य है और दृष्टि का विषय है वो पर्याय से कथनचित न्यारा द्रव्य है। पर्याय से सर्वथा न्यारा नहीं, कथनचित उसका कारण है, समझो, क्योंकि उसका सूक्ष्म भाव ऐसा है कि पर्याय है आत्मा की श्रद्धा गुण की पर्याय और ये त्रिकाली ध्रुव भगवान आत्मा पर्याय द्रव्य से न्यारी है कि हाँ न्यारी। अब सर्वथा न्यारी होती तो पर्याय ने जब त्रिकाली ध्रुव में अपनापन किया कि ये मैं, तो ये तो अलग अलग है, अलग अलग है तो पर्याय के लिए त्रिकाली ध्रुव अलग हो गया, तो पराये में अपनापन किया पर्याय ने, यदि अलग अलग है तो, तो पराये में अपनापन करने का नाम तो मिथ्यात्व है। जब श्रद्धा की पर्याय त्रिकाली ध्रुव में अपनापन करेगी और पराये में अपनापन किया है, दोनों सर्वथा अलग अलग होते तो, तो मिथ्यात्व होता पराये में अपनापन करने का नाम तो। मगर कथनचित भिन्न है, कथनचित अभिन्न है। कथनचित भिन्न क्यों है? क्योंकि द्रव्य नित्य है और पर्याय अनित्य है, ये कथनचित भिन्न है। और अभिन्न क्यों है? क्योंकि वो द्रव्य की ही पर्याय है, किसी और की नहीं है, इसलिए कथनचित अभिन्न है। स्वभाव के ऐसा स्वरूप इसका समझना है भगवान। ये gurudev की जो पुकार थी ना, जीवों को कैसे समझ में आए। कल कितने कितने मंदिरों में प्रवचन हुए वहां पर, इंदौर में इतने मंदिरों में आदिनाथ भगवान का दिगंबर जैन मंदिर, बोले ये मुनि मार्गी, मुनि पंथी, ये पंथी, बीस पंथी, सब तीन तीन मंदिर में तो वहां पर ऋषभदेव भगवान के मंदिर में, आदिनाथ भगवान के, मुझे तो भगवान के नाम याद रहते हैं, वो एरिया के नाम याद नहीं रहते, मगर इतने सब जगह वहां पर सत्संग हुए। उन्होंने कभी ये बात नहीं सुनी, ये महाराज के मानने वाले, ये महाराज कि chaitanya की पुकार, ये gurudev की पुकार, मगर इस पुकार में यदि तुम chaitanya पर ही जोर दो तो कोई विरोध नहीं है। तुम झंझट ऐसी अभी करते हो जो अभी जरूरत नहीं है। एक chaitanya, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। और उसका कारण क्या है? क्योंकि जिसके बिना अनंत संसार हुआ है वो यही तो है कि chaitanya को नहीं समझा। इसलिए कल मैंने एक वक्तव्य दिया था, लोग को झटका लग गया वहां। मांस खाना, शराब पीना, सात व्यसन का सेवन करना, सात व्यसन का सेवन करना इतना बड़ा पाप नहीं है जितना बड़ा पाप स्वरूप को नहीं समझना में है। कि स्वरूप को नहीं समझे, मांस खाना उसका कारण है। मांस खाने के कारण अनंत संसार नहीं बढ़ता।
मांस खाने के कारण अनंत संसार नहीं बढ़ता, शराब पीने के कारण अनंत संसार नहीं बढ़ता, परस्त्री सेवन के कारण अनंत संसार नहीं बढ़ता। क्यों? क्योंकि अनादिकाल से जो अनंत संसार था निगोद में, अनादिकाल से अनंत संसार था ना निगोद में, वहां पर कौन सा मांस खाने गया था निगोदिया? कौन सी परस्त्री का सेवन करने गया था? कौन सी शराब पीने गया था? सात व्यसन का सेवन करने वो निगोदिया गया नहीं, तो अनंत काल तक क्यों भटका था वो? कि मैं चैतन्य हूं ये नहीं माना, इस वजह से भटका था। वो असली कारण खतरनाक वो है। स्वरूप की समझ न होना एक बड़ा पाप है। लोगों को लगता है मांस खाना ये इतना बड़ा पाप नहीं है। अरे मिथ्यात्व का पोषण। अब तुम्हें ये इस बात को बताने के लिए कहता हूं कि जब तुम्हें मांसाहारी दिखाई दे और पाप करता हुआ दिखाई दे तो तुम अपने पर देखना, तुम उससे भी बड़े पापी हो, क्योंकि मांस खाने से बड़ा पाप देह में अपनापन करना है। उसको नीचा नहीं देखना, फिर उस कसाई को भी नीचा नहीं देखना। है भगवान, हे चैतन्य परमात्मा, ये तुम्हारी, तुम्हारी बात है ओ भगवान, जागृति रहे। सात व्यसन का सेवन, ऐसा सात व्यसन का सेवन, ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ। इसके लिए मैं जो कहता हूं ना, ये सात व्यसन का कोई सेवन करे, सात व्यसन का कोई सेवन करता है तो उसके फल में नरक है। सातवां, सातवां नरक। इतनी हिंसा करे, इतना झूठ बोले, इतना पाप करे, पांच पाप कोई इतने भरपूर करे, सात व्यसन का सेवन भरपूर करे, उसके फल में नरक है। और सात व्यसन का सेवन न करे तो उसके फल में स्वर्ग है। और स्वरूप को न समझे तो निगोद है, स्वरूप को समझे तो मोक्ष है। ये स्वरूप, स्वरूप को न समझे तो निगोद है और स्वरूप को समझे तो मोक्ष है। और लोग इसमें ही अटक जाते हैं। ये जो मुख्य बात जो है, जो स्वरूप को नहीं समझा उस पर जोर नहीं देते और पूरी तरह से मेरे वक्तव्य को समझते नहीं। ये तो मांस खाने को छोटा पाप कहते थे, अरे मगर किससे छोटा पाप कहते थे? मिथ्यात्व से छोटा पाप है ये, उससे ऐसा है। अगर रहस्य को यदि न समझे न तो ऐसा होता है। उसके गाढ़ गुण रहस्य जो है कि मांस खाना, एक वक्तव्य ऐसा भी मैंने सत्संग में एक बार बोला था। अब तो मेरी एक एक बात पर जब तू विचार करोगे तो पता चलेगा, ऐसे ही मत मान लेना। विचार करना, युक्ति से, न्याय से ये विचार करना।
मैंने एक सत्संग में कहा था कि एक महीने तक आपने भोजन किया, सब्जी रोटी खाई, वनस्पति खाई, एक महीने तक आपने रोज वनस्पति खाई, और दूसरा एक व्यक्ति है जिसने एक महीने तक भोजन ही नहीं किया और एक महीने का उपवास किया। जब शरीर में भोजन नहीं जाता है तो शरीर में कुछ दिन के बाद में शरीर में ऐसी व्यवस्था है कि कम से कम स्वस्थ व्यक्ति हो तो नब्बे दिन तक तो उसे कोई तकलीफ नहीं होती कि नब्बे दिन तक वो अपने शरीर में ही पहले से ही ऐसे तत्व इकट्ठे करके रखे हैं कि भोजन न जाए, पानी न जाए तो भी वो तत्व उसके उपयोग में आ सके। अब वो जो उसकी शरीर की शक्ति, शरीर में जब रोटी सब्जी नहीं जाती, कोई उपवास करता है तो शरीर शरीर का ही मांस खाना शुरू कर देता है, अपना ही। वो गलने लगता है ना, शरीर पिघलने लगता है, तो कहा कि अपना ही अपना मांस खाने लगा है शरीर। तो एक महीने तक किसी ने सब्जी रोटी खाई, सब्जी खाई, और दूसरे ने एक महीने तक उपवास किया, तो उसने क्या खाया? अपना ही अपना मांस खाया। और उसने क्या किया कि सब्जी खाई। अब कौन सा अच्छा, उपवास करना अच्छा कि खाना खा लेना अच्छा? ये मैंने कहा, मगर अधूरा कहा था, उन्होंने पूरा समझा नहीं। अब पूरा कहता हूं। अब पूरा जो रहस्य, इतना अच्छा रहस्य आपकी समझ में आएगा तो फिर मुनिराज एक एक महीने का उपवास जो करते हैं वो तो बड़ा पाप हो गया, क्योंकि मांस ही मांस अपना खाया, इससे अच्छा तो वो सब्जी खा लेते। कि मुनिराज जो है वो क्या है, एक महीने तक किसी ने सब्जी खाई, उसमें वो विकल्प से खाई ना, एक ककड़ी को लिया, टमाटर को लिया, तो विकल्प से, और वो एक महीने तक मांस भले खाया गया है मगर विकल्प थोड़ी था खाने का। इसलिए क्या खाया गया है शरीर में उस पर जोर नहीं है, विकल्प था या नहीं उस पर जोर है। इसलिए एक महीने तक शरीर भले मांस ही मांस अपना खाता हो मगर विकल्प नहीं होता है तो वो ऊंची दशा है, वो सब्जी खाने वाले से भी, सब्जी खाने वाले से भी, क्योंकि विकल्प में दोष है, शरीर की स्थिति क्या है उसमें दोष नहीं है, ये विकल्प दोष है। ये खुलासा कर दिया क्योंकि लोगों में ऐसी चर्चा चल रही है ना कि अरे ये तो ये कहते ये तो वो कहते, तुमने भगवान मुझे समझा नहीं। gurudev के वचन को लेकर के आप आओ, एक भी वचन को कि जिस वचन में gurudev के तत्व ज्ञान से विपरीत कोई वचन निकला हो, कैसे निकलेगा? gurudev के पड़ोस में पैदा हुआ हो, उमराला में gurudev के जन्म स्थान के पास में ही, पड़ोस में मेरा जन्म हुआ और वहां की मिट्टी रग रग में मेरे यहां बसी है। gurudev की पुकार, जितना चैतन्य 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 पर जोर, पांच हजार मुसलमान शाकाहारी हो गए परदेश में, पांच हजार मुसलमान और ईसाई शाकाहारी हो गए।
जिनके जीवन में इतना परिवर्तन आया, जो मांस खाना छोड़ने लगे, शराब पीना छोड़ने लगे, आज उनके जैनियों को आलू छुड़ाना हो तो कितनी तकलीफ होती है अपन को पता है। और परदेश में तो मैं देखता हूं, यहाँ भारत में ही दिल्ली में मुंबई में प्रोग्राम होते, जैनियों के घर में भी बाहर आपको बोलो शराब की बोतलें लगी रहती है। अरे ये जैन, इसलिए ये Ujjain वाले को ये जैन की परिभाषा समझ लेनी चाहिए कि जो चैतन्य स्वरूप को समझा वो जैन है, बस बात खत्म। जिसने नहीं समझा वो जैन नहीं। क्या खाया क्या नहीं खाया, क्या उसका आचरण, कैसा कैसा स्थिति। पर स्त्री हो, पर स्त्री के ऊपर बुरा भाव आए तो ऐसा पवनंजय और अंजना को, अब पवनंजय तो क्षायिक सम्यक दृष्टि थे ना, और अंजना के प्रति उनको राग का भाव हुआ ना, तो राग का भाव ज्ञानी को, सम्यक दृष्टि को, पराई स्त्री में राग हो सकता है? पराई स्त्री में, अरे जिस समय अंजना को देखा और उसके रूप पर जब वो मोहित हुए थे, उस समय तो शादी थोड़ी कर ली थी, पराई तो थी, शादीशुदा हो गए थे क्या? वो अपनी स्त्री हो गई थी, मगर राग हुआ कि नहीं, विकल्प तो आया कि नहीं, ये तुम विचार करना। मैं तो अभी अभी ऐसे विस्फोट करने वाला हूं, ये विचार करना, ये तुम्हारे कथानुयोग प्रथमानुयोग के जो मेरे को पूछते उनको मैं कहता हूं। और फिर ये कहूंगा कि तुम उन क्रियाओं को मत देखो, तुम चैतन्य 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 को देखो, क्योंकि आगम के प्रमाण है ना। राग हुआ, चाहिए अब मुझे अंजना ही चाहिए, पसंद आ गई है, पिताजी ने शादी भी करा दी, मगर जिस समय स्त्री को देखा उस समय वो स्त्री अपनी तो नहीं हुई ना। कोई भी लड़का लड़की को देखने जाएगा वो तो क्षायिक सम्यक दृष्टि थे, क्षायिक सम्यक दृष्टि थे वो, ऐसा विकल्प। आप कभी-कभी खाना खाते खाते यदि आपके जीभ के ऊपर मानो अंदर, अंदर का जो जबड़ा है ना, ये फट जाए, कट जाए, तो उसमें खून निकल जाए, तो खून जीभ को छूता है कि नहीं? तो मांस भक्षण का दोष लग गया कि नहीं? विकल्प खा था, खाने का विकल्प थोड़ी था, विकल्प में दोष है। जीभ को वो मांस छू गया, उसमें मांस भक्षण दोष नहीं है, वहां कट गया और जीभ में लग गया। ऐसा ज्ञानी को भी हो सकता है जीभ कट जाए, ऐसा हो सकता है। अब तुम्हारा उपवास चल रहा है कि कल मुझे किसी ने पूछा gurudev के बारे में कि अस्पताल में उनको तो खून की बोतल चढ़ाई गई थी, जसलोक हॉस्पिटल में खून की बोतल जब अंतिम घड़ी में थे बोले चढ़ाई गई, तो कोई व्यक्ति उपवास करता हो और उपवास वाले को तुम ग्लूकोज की बोतल चढ़ा दो और उसमें इंजेक्शन वगैरह डाल दो, तो वो चलेगा? उसका उपवास एक महीने का उपवास किया और सुई डाल करके उसमें ग्लूकोज वगैरह डाल दो, यहां मुंह से नहीं खाएगा, मगर यहां पर जो भी विटामिन सी, विटामिन ये, विटामिन जो भी चाहिए वो सब डाल दो। तो gurudev ने वो खून यहां से तो खून लिया ना, और किस किस का खून होगा, वो कौन कौन सी जाति में नीचे कुल में पैदा हुआ होगा, अस्पताल में वो खून की जांच करके देते कि ये जैनों का ही खून था। फिर मैंने उनको कहा ये क्रिया को देखोगे तो gurudev नीचे दिखेंगे, मगर जीवन भर जो chaitanya समझाया उसमें कहां भूल है ये बताओ। स्वरूप को जो बताया है स्वरूप में कहां भूल है कि ज्ञान में जो ज्ञेय प्रतिबिंबित होते हैं वो ज्ञेय ज्ञान में नहीं मिलते, इसमें कहां भूल है। इसलिए ज्ञानियों की पर्सनल लाइफ में मत जाना, उनके chaitanya स्वरूप की जो निरूपणा है उसको तुम देखना। स्वरूप की निरूपणा में कहीं भूल हो तो बताओ। वो तो विमान में बैठते थे, वो चांदी की थाली में खाते थे, मगर chaitanya चांद को बताया वो तुमने नहीं देखा, वो चांदी की थाली देखी। क्योंकि जीव वो देखता है जो उसकी रुचि जहां पर है, जहां उसकी रुचि वो देखता है। उसकी रुचि थाली पर गई, उसकी रुचि विमान में उड़ते वहां पर गई, वो chaitanya गगन में मगन थे वो नहीं दिखाई दिए। इसलिए ज्ञानी व्यक्ति रूप से सम्यग्दर्शन में निमित्त नहीं कहे। आपको एक बात बता दूं, इसलिए कि ज्ञानी ने क्या खाया, कहां हॉस्पिटल में रहे, क्या दवाई ली। अब एक एक दवाई के ऊपर फूड पैकेट होता है तो वहां तो तुम देखने भी जाते हो, ग्रीन डॉट है या रेड डॉट है, वो हरा हरी बिंदी लाल बिंदी आती है ना शाकाहार मांसाहार की, तो सब पढ़ लेते हो भाई ये फूड के अंदर इसमें कहीं पोटैटो ऑनियन गार्लिक तो नहीं लिखा है ना। मगर तुमने जो डॉक्टर ने तुमको दवाई दी उस दवाई को देखे गए, तुमने देखा कि वहां पर क्या है, वो दवाई किससे बनी है, उसमें कौन कौन से तत्व डले। जिंदगी और मौत का सवाल होता है तब वो आलू प्याज याद नहीं आता है। एक बार देखना तो था, कोशिश तो करनी थी, आज के बाद देखना, पूछ लेना डॉक्टर को। मैं तो जगाने वाला हूं, अब ये जगाने वाला हूं कि ज्ञानियों के साथ में यदि तुम रहते हो तो एक ही बात पर जोर देना कि जो chaitanya की पुकार है वो यहां घटित हो रही है, बस बात खत्म हो गई। उनके कितने बेटे बच्चे ये क्या है उनका मुझे कोई लेना देना नहीं। किसी भी ज्ञानी की, और खास करके चौथे गुणस्थान वर्ती में तो उनको आदर्श नहीं माना, उनको पूज्य नहीं कहा। क्यों? क्योंकि चारित्र पूज्य है, श्रद्धा ज्ञान पूज्य नहीं। नहीं तो युद्ध के मैदान में वहां भरत चक्रवर्ती जाते हो तो उनकी पूजा लोग करने लगेंगे और ये धारणा फैलेगी कि पाप करने वाले की पूजा करो, हिंसा करने वाले की पूजा करो। इसलिए नमोकार मंत्र में अंत तक कह दिया नमो लोये सब साहुणम।
नमो लोये सव साहुण। अब gurudev जो नमोकार मंत्र बोलते हैं, आपने तो सुना होगा, नमो लोये सव त्रिकालवर्ती अरिहंताणम, वो भी उन्होंने कहा नमो लोये सव त्रिकालवर्ती सिद्धाणम। ये नवकार मंत्र के आगे जो ये शब्द जोड़े gurudev ने, ये जोड़ सकते हैं क्या? ये जोड़ सकते हैं कि भाव gurudev का यही था कि तीनों काल के सभी, तीन, तीनों काल के सभी अरिहंत परमात्मा को मैं नमस्कार करता हूं। वो नीचे जो लोहे सव्व है वो अंत दीपक है, उसका ही अर्थ ऊपर चार में घटित किया है, भाव उन्होंने व्यक्त किया। मगर मैं ऐसा कहूं वंदितु सव्व सिद्धे, उसके बदले में वंदितु त्रिकालवर्ती सर्व सिद्धे, त्रिकालवर्ती जोड़ दो समयसार की गाथा में, मेरा भी भाव है, चलेगा कि नहीं चलेगा? gurudev नवकार मंत्र में कह सकते तो मैं समयसार में भी ये कहूं। जब एक ज्ञानी ये कह सकते तो मैं क्यों नहीं कह सकता? अंत में मैंने उनको इंदौर में इतना ही कहा कि उन्होंने नमो लोये सव साहुणम कि जगत साथ, इसके साथ साथ में नमो लोये सव अरिहंताणम, नमो लोये सव सिद्धाणम ये बोला, तुम उसको देखोगे तो तुम्हें वो तत्व की ओर ध्यान नहीं जाएगा जो वो समझाना चाह रहे। इसलिए उन्होंने क्या बोला, वो कौन सी हॉस्पिटल में गए, वो कहां खाना खा रहे थे, वो नहीं, जो त्रिकाली ध्रुव चैतन्य स्वरूप। इसलिए सम्यग्दर्शन की प्राप्ति से पूर्व जो निमित्त है ना, उसमें क्या कहा, पांच लब्धि आती है ना, उसमें पहली क्षयोपशम, दूसरी विशुद्धि और तीसरी देशना है। गुरु निमित्त नहीं कहे, गुरु की देशना, गुरु का पर्सनल लाइफ निमित्त नहीं कही। गुरु कौन सी हॉस्पिटल में गए थे, गुरु ने कौन सा मंत्र बोला था, गुरु ने कौन से कपड़े पहने थे, गुरु स्मशान में थे या चिता के ऊपर बैठे थे, वो नहीं कहा। कि जो Chaitanya Tattva का निरूपण किया है देशना, वो देशना को तुम देखो, बस वो तुम्हारे प्रयोग में आएगी और उससे तुम अनुभूति तक पहुंचोगे। देशना, देशना लब्धि कही, गुरु नहीं, देशना, भगवान की देशना। ये इसलिए मैं जो अंत में कहता हूं, Chaitanya Tattva की पुकार करने वाली वीतराग वाणी की जय, ये देशना जिसमें एक ही जोर, चैतन्य चैतन्य चैतन्य। हे चैतन्य परमात्मा, ये समय सार है, ग्रंथाधिराज समय सार, जिसके ये रहस्य है। आज यहां Ujjain में प्रत्यक्ष gyaan deepak ऐसा मिता के निवास स्थान पर मैं, मैं भी यहां पर पहली बार आया हूं। यहां Ujjain पहले आ चुका था, मगर यहां आने का अवसर नहीं मिला। आज समय सार की स्थापना हुई और यहाँ पर ऐसे जिज्ञासु जीव तत्व की रुचि वाले, Ujjain में तो इतने इतने तत्व के जिज्ञासु है, मगर तत्व पर जोर कितना है? जिज्ञासु है, जिज्ञासा है, एकमात्र Chaitanya Tattva, मेरा कोई दूसरा प्रयोजन नहीं है, कोई दूसरा प्रयोजन नहीं। शब्दों को, ज्ञानी के शब्दों को मत पकड़ना, वरना बेनश्री बेन को तुम पहचान नहीं पाओगे। बेनश्री बेन का जो चत्तारी मंगलम का पाठ है, उनको चत्तारी मंगलम का पाठ ठीक तरह से बोलना नहीं आता था। मेरे पास में रिकॉर्डिंग है, रिकॉर्डिंग है। चत्तारी लोगोत्तमा, अरहंता लोगोत्तमा, सिद्धा लोगोत्तमा, साहू लोगोत्तमा, केवली पणत्तो धम्मो लोगोत्तमा। लोगोत्तमा नहीं, लोगोत्तमो है। तो लोगोत्तमा लोगोत्तमों में क्या फर्क पड़ता है? नहीं, लोगोत्तमा माने बहुत होते हैं तो लोगोत्तमा कहते हैं, अरिहंत अनेक है तो लोगोत्तमा, सिद्ध भगवान अनेक है तो लोगोत्तमा, साधु अनेक है तो लोगोत्तमा, और केवली भगवान द्वारा बताया गया धर्म एक है इसलिए लोगोत्तमो। वहां पर लोगोत्तमा बोला तो धर्म भी बहुत होते हैं, जैसे अरिहंत बहुत होते हैं, सिद्ध बहुत होते हैं। अब बेनश्री बेन ने ऐसा बोला, अरे बोला वो व्याकरण की भूल, उनके अंदर भाव की भूल थोड़ी है। मगर जिसको पकड़ना हो, ऐसे लोग मुझे मिलते पूरी दुनिया में, एक सौ अट्ठावन देशों में गया तो ऐसे नहीं मिले, ज्यादातर ऐसे ही मिले। विरले तो कोई मिले कि जो एक ही बस, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, एक चैतन्य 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 के अलावा कुछ नहीं चाहिए। मगर ये चैतन्य चैतन्य की बात पंचम काल में, कलयुग में, ये तो चौथे काल की बात थी, लोग कहते चौथे काल। <laughs> कल वो मुनिराज को मानने वाले के मुनि को मानते हैं, हम तो मुनि धर्मी हैं, मुनि धर्मी है, आप मुनि धर्मी हो, अरे हम भी भगवान मुनि धर्मी है, आचार्य कुंदकुंद देव, आचार्य अमृतचंद्र देव, हम भी मुनि धर्मी है। और मुनि धर्मी नहीं, मुनि होने वाले हैं, इस भव में मुनि होने वाले, हम मुनि धर्मी हैं, मुनि धर्म का पालन करने वाले हैं। बोले कि gurudev के शिष्य, kanji swami का शिष्य कोई मुनि होगा? होगा, मैं होऊंगा, मैं होऊंगा, अभी कुछ दिन का खेल है ये। मैं दिगंबर मुनि यदि दो हज़ार साल पहले हुए, एक हज़ार साल पहले हुए, सात सौ साल पहले हुए और अठारह हज़ार पाँच सौ साल तक होंगे, तो आज क्यों नहीं होगा, क्यों नहीं? ये भावलिंगी मुनिराज ऐसे भगवान, भगवान चैतन्य चैतन्य चैतन्य, ऐसी मस्ती। ये तत्व की जो निरूपणा है, तत्व की निरूपणा में कहीं भूल न हो। बस व्यक्ति के पास में जाओगे तो व्यक्ति के पास में तो बहुत दोष दिखेंगे। krupalu dev की तस्वीर को देखते हो ना, दोष वाली नहीं दिखती। तो तस्वीर में दिखते अरे परम krupalu dev कितने वैरागी, मगर परम krupalu dev की तस्वीर देखोगे तो ये दिखेगा। व्यक्तिगत रूप से मिलो और फिर तुम उनके साथ में रह करके उन्हें उस भाव से देख सको तो महिमा जानो।
ये कि krupalu dev का भी संसार था, उनके भी बच्चे थे, परिवार था, बच्चे कैसे पैदा हो गए? विकार का भाव नहीं था तो पैदा कैसे हुए? वो तस्वीर में वो विकार नहीं दिखता है, तस्वीर में तो बस ध्यान में लीन दिखते हैं। मगर ज्ञानियों का पूरा जीवन देखोगे तो उसमें भी कमजोरी दिखेगी, मगर उनकी तत्व की निरूपणा देखोगे तो बस अपना कल्याण होगा, बाकी कुछ नहीं। मुझे तो जो चैतन्य स्वरूप gurudev ने समझाया है, बस मुझे और कुछ भी नहीं देखना। ये जो तत्व की, के अगणित ज्ञेयों के प्रतिबिंबों के कारण भी जो ज्ञान अगणित रूप नहीं होता, जो एक ही रहता है, एक, एक ही रहता है। जहां जहां मैं देखूं वहां ज्ञान ही जानने में आता है, वहां ज्ञान ही जानने में आता है, क्योंकि ज्ञेयों की रुचि न हो। दर्पण को जब देखते हो, दुकान पर जाकर खरीदने के लिए जाते हो, तो उस समय ऐसा हो, उस समय ध्यान पूरा दर्पण की ओर है। दस रुपये का दर्पण खरीदने जाए तो दस रुपये का दर्पण देखते, उस समय चेहरा तो प्रतिबिंबित होता है, मगर चेहरा नहीं देखते, काला गोरा वो चेहरा नहीं देखते, दर्पण कैसा है, उसका आकार कैसा है, स्वच्छता कैसी है, चेहरा देखा ही नहीं। और वो दर्पण घर पर लेकर आए और रोज जब हम देखते हैं तब चेहरा कैसा है वो ही देखते, दर्पण कैसा है वो नहीं देखते। दोनों में कितना फर्क है। पहले दिन दुकान पर खरीदने गए तब दर्पण पर ही जोर था, भले चेहरा प्रतिबिंबित होता था, और फिर रोज चेहरा प्रतिबिंबित होता है और वहां दर्पण है, मगर दर्पण पर जोर नहीं है, चेहरे पर जोर है। कहने का अर्थ यह कि एक ही क्रिया में जिसकी रुचि होती है वही तुम्हें दिखाई देता है। ज्ञान की रुचि हो तो ज्ञेय ज्ञान में प्रतिबिंबित हो, उस समय भी ज्ञान ही ज्ञान दिखाई देता है, और ये ज्ञान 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 दिखाई देता है। इसलिए तो वो हो हो अनंत विकार हो भगवान, ये अनंत विकार के भाव हुए, वो ज्ञान में यदि मिल गए होते तो वर्तमान में जो विकार उत्पन्न हो रहा है वो ज्ञान में जानने में आता ही नहीं। त्रिकाल ध्रुव, ओ हो हो हो, ऐसा त्रिकाल, त्रिकाल ध्रुव ज्ञायक देव चार बजे की ज्ञान की पर्याय में जब प्रतिबिंबित हुआ तो उससे पूर्व जितने भी विकार हुए थे उन विकारी भावों ने ज्ञान को गंदा नहीं किया था, वरना ज्ञान की पर्याय में ये चार बजे त्रिकाल ध्रुव प्रतिबिंबित होता कैसे? वो अनंत विकार सिर्फ प्रतिबिंबित हुए थे, ज्ञान को गंदा करके नहीं गए थे। ऐसा हो, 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 ज्ञान को गंदा करके गए ही नहीं थे। इसलिए जो भी तुम्हारे अंदर जब चिंतन की धारा चले ना, पापी हूं, बस संसार में फंसा हूं, ये विचार बंद करो, ये विचार ही छोड़ दो।
ये कमजोरी है। तत्व विचार यही चलता रहे, विकल्प ऐसे आएंगे, ओ ये विकल्प, मैं चैतन्य परमात्मा हूं, ऐसा विकल्प, ये विकल्प आएगा। ये मैं चैतन्य परमात्मा हूं, ऐसा विकल्प पाप के उदय का परिणाम है। हैं? <laughs> ऐसा है, कैसा विकल्प ऐसा? मैं त्रिकाली ध्रुव चैतन्य परमात्मा हूं, यह विकल्प जो आत्मा में उत्पन्न हुआ यह पाप के उदय का परिणाम है, पुण्य का उदय नहीं, पाप के उदय का परिणाम है। कि Chaitanya Tattva, भगवान की पूजा करने का, भक्ति करने का, व्रत तप का विकल्प, ये पाप के उदय का परिणाम है। क्यों? क्योंकि ये राग का विकल्प है और राग का विकल्प मोह के उदय से होता है। चारित्र मोहनी कर्म है ना, उसका उदय आता है तो ये राग होता है। और चारित्र मोहनीय कर्म की प्रकृति पुण्य की होती ही नहीं है, पाप की होती है। घाती कर्म में तो सब पाप प्रकृति होती है। तो भगवान की पूजा करने का विकल्प ये पाप के उदय का परिणाम है। और परम krupalu dev क्या कहते हैं? मैं चैतन्य परमात्मा हूं, ये विकल्प पाप के उदय का परिणाम है। krupalu dev ये कहते हैं, ये शरीर जो मिला ना, बहु पुण्य केरा पुंज थी शुभ देह मानव नो। अब शरीर शुभ देह मिला ना, तो देह में क्या मिला? सिर्फ चमड़ी मिली, आंख मिली, नाक मिला, कि पूरा शरीर सब मिला ना, पूरा अंग, तो उसमें विष्ठा भी है कि नहीं? उसमें विष्ठा भी है। पूरे मनुष्य नर देह में तो विष्ठा भी शामिल है, तो पुण्य के उदय से मिली। विष्ठा पुण्य के उदय से मिलती है। और मैं चैतन्य परमात्मा हूं, यह विकल्प पाप के उदय से आता है। ऐसा कैसे? और उसका रहस्य है ये कि मैं चैतन्य परमात्मा हूं, ऐसा विकल्प जो है उस विकल्प के साथ रह के निर्विकल्प अनुभूति नहीं हो सकती। मगर वो विष्ठा के साथ रहता हुआ होना पर भी वो आत्मा की निर्विकल्प अनुभूति हो सकती है। इसलिए वो विष्ठा इतनी खतरनाक नहीं है, ये विकल्प खतरनाक है। विकल्प खतरनाक है। जो अनुभूति में बाधक बना है वो विष्ठा नहीं बनती, वो विकल्प बनता है। इसलिए जिसे चैतन्य की अनुभूति को उपलब्ध होना है वो ये पहले स्वीकार करे, पहले ये स्वीकार करे कि ये विकल्प जो उत्पन्न हुआ है ये विकल्प पाप के उदय का परिणाम है। पाप का उदय, ये विकल्प हो भगवान की भक्ति, अनर्घ पद प्राप्त है अर्घम निर्वपामिति स्वाहा, ऐसा ही होता है ना, जब पूजा करने वाले को ज्यादा पता, मुझे तो पता नहीं होता ऐसा। अनर्घ पद प्राप्त है अर्घम निर्वपामिति स्वाहा, ये चढ़ा है, ये भाव आया ना, ये पाप के उदय का परिणाम। भगवान की भक्ति करने का विकल्प पाप के उदय का परिणाम, विकल्प, और भगवान का योग मिलना ये पुण्य का उदय।
क्योंकि भगवान का योग रहे तो अनुभूति में प्रॉब्लम नहीं है, मगर भक्ति का विकल्प जब तक रहता है तब अनुभूति नहीं होती। विकल्प से छूटना है, संयोग से नहीं, ये संयोगी भाव से, ये संयोगी भाव, ये विकल्प, भगवान की भक्ति, तो दोनों में अंतर नहीं। हलवा पूड़ी खाओ, छियानवे हजार रानियों को भोगने का भाव, और मैं चैतन्य परमात्मा हूं ये राग का भाव, ये विकल्प, भगवान की भक्ति करने का विकल्प, सब पाप का उदय, क्योंकि सब विकल्प है, विकल्प मोह के उदय का परिणाम है, सब पाप के उदय। तो फिर अंतर क्या? अंतर है कि पाप का जब तीव्र उदय होता है तब भोगों को भोगने का विकल्प आता है, पाप का मंद उदय होता है तब मैं चैतन्य परमात्मा हूं ये विकल्प आता है, मगर उदय तो पाप का ही होता है, उदय तो पाप का। और इसके सिद्धांत शास्त्रों के ये प्रमाण, ये जो घाती कर्म की प्रकृति सैंतालीस की सैंतालीस पाप प्रकृति होती है, अघाती कर्म में पुण्य पाप का विभाजन होता है, उसमें बीस प्रकृति नाम कर्म की जो है वो मिश्र प्रकृति है। मगर ये ज्यादा तो कर्म की थ्योरी आप पंडित लोग ज्यादा जानते हो, मुझे तो ज्यादा पता नहीं है। मैं तो सिर्फ इतना कि जो विकल्प स्वरूप की अनुभूति में बाधक बने वो विकल्प पुण्य के उदय का परिणाम नहीं हो सकता। वो मेरे स्वरूप का दर्शन करने में बाधक बने, उसे पुण्य का उदय कैसे कहो। ऐसा हे gyaan deepak, आज Ujjain की इस पावन धरा पर मुझे प्रत्यक्ष gyaan deepak मीता के निवास स्थान पर सत्संग करने का अवसर मिला और यहाँ Ujjain वासी रुचिकर Chaitanya Tattva के दीवाने ऐसे साधकों के संग में बैठने को मिला, जिनकी इतनी विराट दृष्टि लेकर के जो मुझे यहाँ सुनने आए। आप परमात्माओं के निमित्त से मेरा इतना समय सत्संग में रहा, मैं ऋणी हूँ आप परमात्माओं का। आप समस्त परमात्माओं को मेरे हृदय के अंतःकरण से प्रणाम करता हूँ, मेरे प्रणाम स्वीकार करें।
अहो अहो श्री सद्गुरु करुणा सिंधु अपार, इस पामर पर प्रभु किया अहो अहो उपकार, अहो अहो उपकार। देह सहित जिनकी दशा वरते देहातीत, उन ज्ञानी के चरण में हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित।